मॉर्निंग डियर स्टूडेंट, आज हम क्लास टेन के क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन करने जा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कह रहे हैं, एक second, a contractor on construction job specifies a penalty for delay of completion beyond a certain date as follows: 200 rupees per for the first day, 250 for the second day, 300 for the third day, and the penalty for each succeeding day being 50 rupees more than for the preceding day. How much money the contractor has to pay as penalty if he has delayed the work for by 30 days? अब इसमें कह रहा है कि भाई एक कंट्रैक्टर है, कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है उसका, अगर जिस दिन वो काम नहीं करते या डिले कर देते, उसमें देरी कर देते, उसको पेनल्टी है कि भाई दो सौ रुपये का पहले दिन पे। अगर दूसरे दिन भी डिले कर दिया, काम नहीं किया, टू फिफ्टी रुपीज़ है। इसी तरीके से वो उसका पेनल्टी पचास रुपये ज़्यादा, पहले दिन से पचास रुपये ज़्यादा होते जा रहा है। अब इस conduct how much money the the contractor has to pay as penalty, उस ठेकेदार को कितने रुपये एज ए जुर्माना भरना पड़ेगा if he has delayed the work by thirty days. अगर वो तीस दिन काम को डिले कर देते हैं, देरी कर देते हैं, उसको कितना दिन, कितना पैसा उसको एज ए पेनल्टी चुकाना पड़ेगा। अब यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन, एक second, penalty for the delay of one work क्या है, टू टू फिफ्टी रुपीज़ है। एक सेकंड, हाँ, पेनल्टी, ये question number, penalty for delay of one to third day day equal are two hundred, two fifty, three hundred rupees है। Now penalty increase with next day कितना हो रहा है, पचास रुपये हो रहा है। Penalty, penalty increase with next day equal to हमारा हो रहा है with a difference of, with a difference of rupees पचास रुपये हो रहा है। ठीक, रिक्वायर्ड एपी हमें निकालना है, required AP are क्या है, टू हंड्रेड रुपीज़ है, टू फिफ्टी है और थ्री हंड्रेड है, थ्री फिफ्टी रुपीज़ है, ठीक। ए हो गया हमारा, ए मान लो या टी वन मान लो आपका टू हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक। इसके बाद आपका आ रहा है जो, अच्छा ये हो गया टू हंड्रेड रुपीज़। अब इसके बाद हमें क्या निकालना है, कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस हमारा पचास रुपये हर दिन क्या होते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, D equal to fifty rupees. अब हमें क्या निकालना है, कितने दिन के लिए निकालने के लिए बोले थे, तीस दिन के लिए, N equal to thirty days, ठीक। अब इसके बाद हमें क्या निकालना था, एक सेकंड, हमें निकालना था सम ऑफ मनी निकालना था, ठीक। सम ऑफ मनी निकालने के लिए S thirty, S thirty equal to, अब ऐसे लिखिए S N equal to N by two twice of A plus N minus one D, ये हो गया। इसका मतलब हो गया thirty divided by two, two into two hundred plus तीस माइनस वन इंटू डिफरेंस हो गया हमारा पचास, ठीक। ये कट हो गया fifteen, four hundred, two into two, two two ज़ा फोर, फोर हंड्रेड plus thirty, twenty nine, twenty nine into fifty कर दो, twenty nine into fifty, five nine ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फोर्टीन, फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी हो गया, फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी हो गया ये। अब इसके बाद फिफ्टीन एज it is, इन दोनों को प्लस करो नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टी, ठीक। अच्छा फोर्टीन, एटीन हंड्रेड फिफ्टी, ये एटीन हंड्रेड या एटीन हंड्रेड फिफ्टी। अब इन दोनों का क्या कर देना है, मल्टीप्लाई करना है, eighteen fifty into fifteen, five zero zero, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव ज़ा फोर्टी, फोर्टी टू, फाइव वन ज़ा five nine, one zero zero, one five ज़ा फाइव, वन एट ज़ा एट, वन वन ज़ा one, zero five seven, seventeen one two, twenty seven thousand seven hundred fifty आ रहा है, twenty seven thousand seven hundred fifty उसको ठेकेदार को पैसा भरना पड़ेगा। ये हो गया आपका question number fifteen, question fifteen class ten है, ठीक। अब इसके बाद हमें question number sixteen, a sum of seven hundred rupees Is to be used to give, give seven cash prize to a student of a school for their overall academic performance. If each price is 20 less than its preceding price, find the value of each of the price. Total कितने दिए थे? 700, सेवन प्राइस में। अब ये कह रहे हैं पहले प्राइस से दूसरा प्राइस बीस रुपया कम है। अब हमें find the value of each of the price, एक एक प्राइस में कितना पैसे, कितना वैल्यू है, उसका कितना पैसा बनता है वो हमें निकालना है, ठीक। <clears throat> अच्छा, अब यहाँ पे टोटल तो हमें गिवन है 700। अब एक एक स्टूडेंट को कितना दिया वो हमें मालूम नहीं है। अब इसका मतलब हमें let amount of price, amount of price given to first student को कितना दिया हुआ हमें मालूम नहीं है, इक्वल टू रुपीज एक्स मान लो, ठीक। Second amount price second student, for second student, second student के लिए कितना दिया हुआ वो भी मालूम नहीं। अब इसमें यह कह रहा है कि भाई फर्स्ट स्टूडेंट से सेकंड स्टूडेंट को बीस रुपये कम है, इसका मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, एक्स माइनस ट्वेंटी करना पड़ेगा, ये हो गया। अब थर्ड स्टूडेंट के लिए कितना दिया वो भी मालूम नहीं, थर्ड स्टूडेंट के लिए आप ऐसा करो, पहले स्टूडेंट को दूसरे, दूसरे स्टूडेंट को पहले स्टूडेंट से कितने कम थे, बीस रुपया। अब तीसरे स्टूडेंट को दूसरे स्टूडेंट से कितना कम होगा, फिर से बीस रुपया, ये हुआ, ठीक। इसका मतलब हो गया एक्स माइनस माइनस प्लस मार साइन माइनस का फोर्टी, ये थर्ड स्टूडेंट का आ गया। अब इसमें हमें सीक्वेंस कैसे बन रहा है, therefore sequence are, sequence are x बन रहा है, एक्स माइनस ट्वेंटी बन रहा है और तीसरा एक्स माइनस फोर्टी, इसी तरीके से होते होते जाएंगे, ठीक। अब इसके बाद आप इसको कैसे करेंगे, अब इनका कॉमन डिफरेंस निकालना है, कॉमन डिफरेंस जी, ठीक। ए का वैल्यू हम लोगों ने फर्स्ट टर्म का वैल्यू क्या लिए थे, एक्स, ठीक, ए वन। ए टू का वैल्यू हमारा हुआ x minus twenty, A three का हमारा क्या वैल्यू हुआ, एक्स माइनस फोर्टी हुआ, ये। अब यहाँ पे देख लीजिए इनका कॉमन डिफरेंस कितना होगा, कॉमन डिफरेंस ट्वेंटी ट्वेंटी का होगा, ठीक। डी इक्वल टू आपका आएगा माइनस ट्वेंटी।
कितने स्टूडेंट्स को दिए? सेवन। अब आइए यहाँ पे, is to be use to given seven cash prize, कितने टोटल कितने दिए थे? एन इक्वल टू हमारा होगा सेवन, एन आपका होगा सेवन कैश प्राइस दिए थे, ठीक। आप फॉर्मूला यूज करिए, S N equal to N by two twice of A plus N minus one into D, ठीक। S seven equal to seven by two into two into X plus seven minus one into minus twenty, minus twenty, minus twenty आपका डी आ गया। Seven by two as it is, ये हुआ आपका कितना हुआ? टू इंटू एक्स के टू एक्स हुआ, प्लस सेवन माइनस वन कितना हुआ? Six, six into twenty, six into twenty, six to ज़ा ट्वेल्व, एक सौ बीस हो गया। मार साइन किसका आएगा? माइनस का आएगा। ये हो गया आपका। अब यहाँ पे आइए, एस सेवन हमारे पास टोटल सम कितने दिए थे? सेवन हंड्रेड, इसको आप ऐसे लिखो। अब फिर से हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देख लीजिए, ये टू, टू से टू कैंसिल, टू से ये भी कैंसिल, सिक्सटी होगा, सेवन हंड्रेड होगा आपका, seven into X minus sixty होगा, ठीक। Seven hundred as it is, seven into seven X minus seven six forty two, seven six forty two, चार सौ बीस हुआ। ये यहाँ पे ब्रैकेट लगाने की और ज़रूरत नहीं है। अब क्या करते हैं हम, फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड ट्वेंटी को इस साइड लेके आओ, कितना हुआ? Four seven hundred plus four hundred twenty equal to seven X, कितना हुआ? सात चार ग्यारह सौ बीस तकसीम में सात equal to X, seven one ज़ा सेवन, कितना बचा? फोर बचा, फोर्टी टू। यहाँ पे सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन सिक्स ज़ा forty two, one hundred sixty आ रहा है। एक्स का वैल्यू आ रहा है आपका वन हंड्रेड सिक्सटी आ रहा है, ठीक। आप इसको आप ऐसे कर दीजिए, एक्स का वैल्यू आपका कितना आया? एक्स का वैल्यू आया कितना आया? वन हंड्रेड सिक्सटी आया। एक्स टू का वैल्यू क्या आएंगे? एक्स टू का वैल्यू हमें क्या करना पड़ेगा? ए टू का वैल्यू निकालने के लिए वन हंड्रेड सिक्सटी माइनस ट्वेंटी करना पड़ेगा, वन हंड्रेड फोर्टी आया। इसके बाद ए थ्री का निकालने के लिए एक्स माइनस फोर्टी निकालने की फोर्टी निकालना पड़ेगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी आएगा। इसी तरीके से आते जाएंगे। ट्वेंटी ट्वेंटी का क्या होगा? कम होगा। उन्होंने क्वेश्चन में कहे हुए थे कि भाई ट्वेंटी ट्वेंटी आपका क्या हो रहा है? कम हो रहा है। हंड्रेड एट्टी सिक्सटी कितने स्टूडेंट का निकालना था? Seven, one two three four five six, और एक निकालिए आप फोर्टी। ये हुआ आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा हुआ? ये फिफ्टीन हुआ। क्वेश्चन नंबर ये हुआ आपका सिक्सटीन। आज के लिए इतना, thank you.